Hello guys, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा guys की Realme 11 5G फान में आप लोग pattern लोग को कैसे लगा सकते हो अगर आपके पास एक Realme 11 5G फान है और इस फान में जो है कोई भी passport लगा नहीं है स्वाइप करते ही आपका जो phone है वो खुल जा रहा है और अगर आपके phone में कुछ private documents बगरा है जो आप लोग नहीं चाते हो कि कोई देखे या photos बगरा है जो आप लोग नहीं चाते हो कि कोई देखे तो आप लोग जो है अपने phone में pattern lock लगा के रख सकते हो pattern lock लगाने से आपके phone में जो है कोई भी lock खुल नहीं पाएगा आपका phone का और जो भी pattern lock जो है वो नहीं आप लोगों को पता होगा कि इस phone में क्या pattern lock है तो वो जो है आपने phone को आपके phone को जो है नहीं खौल पाएगा तो pattern lock को आप लोग कैसे लगाओगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गईज वीडियो को start करते है pattern lock को लगाने के लिए आपको सबसे पहले settings में जाना है और यहाँ पर से नीचे scroll down कर लेना है नीचे आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा गईज पासवोर्ट एन सेकूरिटी का तो इस पासवोर्ट एन सेकूरिटी पर क्लिक कर देंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक lock screen पासवोर्ट का option आएगा गाईज तो इस पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद यहापर देख सकते पेटरन लिखा हुआ है तो इस पेटरन पे हम क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद कॉंटीनिव के ओप्षन पे क्लिक करना होगा तो यहापर हम 5 सेकेंड वेट कर लेंगे और कॉंटीनिव पे क्लिक कर देंगे क्लिक करते ही देख सकती यहापर pattern आ गया है तो यहापर से जो भी pattern आप लोगों को रखना है उस pattern को आप लोगों को पहले डालना है उसके बाद और एक बार डाल देना है डालने के बाद यहापर देख सकते है कुछ fingerprint unlock का option आएगा तो हम fingerprint नहीं लगाएंगे और इसको cancel करतें है तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने realme 11 5G phone में pattern लोग को लगा सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक्ष वीडियो में त